नमस्कार, श्री गुरुभ्यो नमः। आज हम राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान के पाठ्यक्रम उच्चतर माध्यमिक कक्षा के संस्कृत साहित्य विषय के अंतर्गत Uttara Ramcharitm इस पुस्तक की प्रस्तावना को पढ़ेंगे। प्रथम भाग में हम Uttara Ramcharitm की प्रस्तावना को जानेंगे। Uttara Ramcharitm आचार्य भवभूति द्वारा लिखा गया ग्रंथ है, जिस ग्रंथ में रामचरित के उत्तर की कथा का वर्णन आता है। इसमें राम के जीवन प्रसंग के बाद जो कथा कही गई है उसको कवि ने निरूपित किया है। अस्मिन् ग्रंथे वयं नाटकस्य प्रथमांकस्य आदितः कांश्चन अंशान् पठामः। इस ग्रंथ में हम नाटक के प्रथम अंक के कुछ अंशों को पढ़ेंगे। सर्वप्रथम सूत्रधार आता है और नट आता है। ये मंच पर आकर नाटक की प्रस्तावना करते हैं। राम राजा बनते हैं, उसके पश्चात जनक उनसे मिलने आते हैं और जनक के गृह गमन के बाद उनकी पुत्री सीता को अच्छा नहीं लगता, उनका मन खिन्न हो जाता है। तो सीता थोड़ा सा व्याकुल, अधीर मन दुखी होती हैं। उन्हीं सीता को सांत्वना देने के लिए राम सिंहासन से उठकर अंतःपुर को जाते हैं। सीता से बातचीत कर रहे होते हैं, तभी सूचना आती है कि महर्षि अष्टावक्र उनके कुशल संवाद के लिए, कुशल क्षेम पूछने के लिए आए हुए हैं। महर्षि अष्टावक्र को आचार्य वृंद लेकर आते हैं और वो वशिष्ठादि आचार्य गुरुओं के जो उपदेश थे वो सारे उपदेश भगवान राम को सुनाते हैं। उसके पश्चात लक्ष्मण का आगमन होता है और वो आकर कहते हैं कि आपने जो निर्देश दिया था उसके अनुसार रामचरितात्मक चित्रवीथी का निर्माण किया जा चुका है। चित्रकार आ गए हैं, अपने कार्य को पूर्ण कर चुके हैं। उसके बाद राम सीता के विनोद के लिए चित्रपट का प्रदर्शन करते हैं, सीता को वह दिखलाते हैं।
इसीलिए सर्वप्रथम चित्र दर्शन पर्व नाम का आरंभ होता है और यहीं से कथा का आरंभ होता है। उसमें जो चित्र वीथी है, उस चित्र वीथी में राक्षसी का वध, राम सीता का विवाह, वनगमन, श्रृंगवेरपुर इत्यादि यथाक्रम से घटनाओं का निरूपण है। अंत में राम गोदावरी के तट पर उनकी जीवन पद्धति का वर्णन करते हैं और इसी के साथ ग्रंथ की समाप्ति हो जाती है। इस पाठ में हम उत्तर रामचरित के नाटक की प्रस्तावना मात्र पढ़ेंगे, जिसमें सात श्लोक हैं और कुछ सूक्तियां वर्णित हैं। सबसे पहले सूत्राधार का आगमन होता है और सूत्राधार आकर के वह कवि भवभूति का वर्णन करता है। सूत्रधार कौन होता है, इसके लिए कहा गया है सूत्रम धारयति यः सः सूत्राधार। कस्य सूत्रम धारयति? नाटकस्य। यः नाटकस्य संपूर्णं सूत्रं धारयति सः सूत्राधारः निगद्यते। वह सूत्राधार अयोध्यावासी नट के रूप में अपने आप को अनुभूत करता है और उससे मिलता है। मिल करके दोनों का संवाद होता है अयोध्या के विषय में। वो कहते हैं कि आखिर अयोध्या में निःशब्दता क्यों है, इतना शांत क्यों है। इन्हीं सारे वृत्तांत को, इसी संपूर्ण वार्तालाप प्रसंग को नाट्य के आरंभ के साथ हम पढ़ेंगे और जानेंगे। इसे पढ़कर हम रामचरित को समझ पाएंगे, सीता जी के चरित को समझ पाएंगे। नाटक में सूत्रधार और नट ये क्या होते हैं, इन दोनों के विषय में जान पाएंगे। नांदी ग्रंथ के आरंभ में नाटक प्रारंभ होता है, उसके पूर्व में नांदी का आगमन होता है। नांदी क्या होता है इसे हम इस पाठ को पढ़कर समझ पाएंगे। इसमें प्रयुक्त छंदों के लक्षणों को हम जानेंगे, श्लोक, उसका अन्वय और प्रत्येक पद के अर्थ को भी हम समझेंगे। साथ ही साथ जो दीर्घ पद हैं उन पदों का विग्रह वाक्य, उसमें क्या समास है, इन सारे विश्लेषण विवेचन के साथ हम इस पाठ को पढ़ेंगे। तो आइए सर्वप्रथम मंगलाचरण पढ़ते हैं। इदं कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकं प्रशास्महे, विन्देम देवतां वाचम् अमृतामात्मनः कलाम।
इस श्लोक में आचार्य ग्रंथ के लेखक अपने से पूर्व जो आचार्य हुए हैं, कवि हुए हैं, ऐसे विद्वानों को प्रणाम निवेदित करते हैं। श्लोक का अन्वय इस प्रकार हम पढ़ेंगे। पूर्वेभ्यः कविभ्यः इदं नमो वाकं प्रशास्महे। आत्मनः अमृतां कलां देवतां वाचम विन्देम। अन्वय के क्रम में ही अन्वयार्थ इस दृश्य पटल पर हम देखेंगे। अन्वयार्थ का तात्पर्य है अन्वयस्य अर्थः अन्वयार्थः, अर्थात जो अन्वय दिया गया है, अन्वय क्यों दिया जाता है थोड़ा सा हम संकेत करेंगे। जो श्लोक होते हैं, श्लोक छंदोबद्ध रचना है। छंदोबद्ध रचना होने के कारण लेखक छंद के अनुसार शब्दों का विन्यास करता है, तो वह शब्द विन्यास आगे पीछे होता है। और संस्कृत की यह विशेषता है, कर्ता, कर्म, क्रिया, विशेषण पद आगे पीछे होने पर भी अर्थ में वैपरीत्य नहीं आता, अर्थ का अनर्थ नहीं होता, अर्थ की सार्थकता यथाक्रम से बनी रहती है। तो जब पदों का आगे पीछे होना हो जाता है, छंद के अनुरोध से पद आगे पीछे हो जाते हैं, व्यवहार में ले लिए जाते हैं, तो फिर उन अर्थों को जानने के लिए यथाक्रम से पदों का विन्यास करना पड़ता है, उसे ही अन्वय कहते हैं। अन्वय व्यापक शब्द है जिसके अनेक अर्थ होते हैं, लेकिन यहाँ पर अन्वय का यही अर्थ है। इस अन्वय के अनुसार हम दृश्य पटल पर अन्वयार्थ देखेंगे। पूर्वेभ्यः अर्थात प्राचीनेभ्यः, जो प्राचीन कवि हुए हैं, प्राचीन आचार्य हुए हैं, कविभ्यः विद्वद्भ्यः विद्वान, कौन? व्यास वाल्मीकि कालिदास प्रभृतिभ्यः, व्यास वाल्मीकि कालिदास आदि जो काव्य करने वाले आचार्य हैं, उनको नमो वाकम प्रशास्महे, मैं नमस्कार रूपी वाणी प्रशास्महे अर्थात समर्पित करता हूँ, निर्दिशामह मंगलाचरणात्मकम, उनको नमस्कार रूपी अपनी वाणी को निवेदित करता हूँ, निर्दिष्ट कर रहा हूँ। आत्मनः ब्रह्मणः परमात्मनः अमृताम नित्याम कलाम अंशभूताम देवताम देवीम वाचम वाणीम, अर्थात आत्मनः का शब्द का अर्थ यहाँ होगा ब्रह्मणः अर्थात परमात्मा की, जो अमृताम, अमृताम अर्थात कभी मरने वाली जो नहीं है, जिसने अमरत्व को प्राप्त किया है।
मृतत्व धर्म से जो रहित है, ऐसी जो नित्य कला है, नित्य अंशभूता है, वह कौन है? कहा देवताम वाचम। ऐसी जो वाणी है, वाणी कभी क्षीण नहीं होती, वाणी को नित्य कहा गया है। इसलिए ब्रह्मा की जो नित्य कला है, जो नित्य अंशभूता है, उनसे समुत्पन्न जो वाणी है, देवी है, उसके लाभ के लिए वह हमें प्राप्त हो। क्योंकि कवि का जो धर्म है, कवि का जो, कवि की जो संपदा है, वह क्या है? सरस्वती ही है, वाणी ही है। उसकी प्राप्ति के लिए विंदेम प्रार्थयामहे, हम सरस्वती की कामना से प्रार्थना करते हैं। इदम कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकम प्रशास्महे। इसमें कुछ पद हैं जिन्हें व्याकरण की दृष्टि से हम देखेंगे। नमो वाकम, यह प्रयोग वच धातु है। वच धातु बोलने अर्थ में, व्यक्त वाणी अर्थ में प्रयोग है इसका। जिस धातु से क्विप प्रत्यय करने पर वाक शब्द निष्पन्न होता है, वाक वाग वाचौ वाचः वाचम वाचौ वाचः, इस प्रकार से रूप चलता है इसका। तो नमो वाकम अर्थात नमः वाक यस्मिन सा, नमः वाणी है जिस वाक्य में वह नमो वाक होगा। बहुव्रीहि समास इस पद में है। तम नमो वाकम द्वितीयांत रूप है, प्रशास्महे का कर्म है, इसलिए तम नमो वाकम प्रशास्महे, नमो वाकम यह कर्म पद होगा। इसी प्रकार प्रशास्महे पद को देखेंगे, प्र उपसर्ग पूर्वक इच्छा अर्थ में शासु अनुशिष्टौ, शास धातु है, उसके उत्तम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा प्रशास्महे। इत्यस्य अर्थः कः? तर्हि निर्दिशामः, हम निर्दिष्ट करते हैं, यह इसका अर्थ होगा। विंदेम, यह भी क्रियापद आया है श्लोक में। यह विदलरी लाभे है, विद धातु आप देख रहे होंगे दृश्य पटल पे, तो तौदादिक अर्थात तुदादि गण की धातु है, इसलिए इसको तौदादिक कहा गया है। तुदादि गण की विद धातु से विधि लिंग में जब रूप बनेगा तो उत्तम पुरुष का एक वचन विंदेम आत्मनेपदी धातु है, यह रूप बनेगा। अमृताम अविद्यमानम मृतम, मृतम अर्थात मरण धर्म, मृतम मरणम यस्याः सा अमृता, सा वाणी अमृता वाणी। बहुव्रीहि समास करेंगे। अविद्यमानम मृतम यस्याः सा अमृता, ताम अमृताम, यह भी द्वितीयांत पद होगा।
तो अर्थ होगा मरण धर्म रहिताम, अर्थात मरण धर्म से जो रहित है, जो कभी मरती नहीं है। यश रूप में विद्यमान कवियों का यश आज भी हम पढ़ रहे हैं, उनकी कृतियों को जान रहे हैं। इसके आगे हम देखेंगे इसमें छंद क्या है। छंद के विषय में कहते हैं कि यह अनुष्टुप छंद है। सर्वाधिक प्रसिद्ध और सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाला छंद अनुष्टुप छंद है। सहज है इसके लक्षण को पहचानना। दृश्य पटल पे आप देख रहे हैं, श्लोके षष्ठम गुरुं गेयम सर्वत्र लघु पंचमम द्विचतुष्पादयोर्ह्रस्वम सप्तमम दीर्घमन्ययोः। यह इसका लक्षण है। श्लोके षष्ठम अर्थात श्लोक में छठा जो वर्ण होता है वह गुरु जानना चाहिए। गेयम किम गेयम गुरुम, उस वर्ण को गुरु जानना चाहिए। सर्वत्र लघु पंचमम, और पांचवा वर्ण जो है वह लघु समझना चाहिए, अर्थात वह ह्रस्व होना चाहिए। गुरु का अर्थ दीर्घ और लघु का अर्थ ह्रस्व, पांचवा वर्ण लघु ही होता है। द्विचतुष्पादयोर ह्रस्वम, और चौथा जो चरण है उस चरण में ये ह्रस्व होते हैं। और सप्तमम दीर्घमन्ययोः, अन्ययोः, अन्ययोः अर्थात अन्ययोः चरणयोः, दूसरे और चौथे चरण को छोड़ करके पहला और तीसरा जो चरण है उन दोनों में सातवां वर्ण दीर्घ होता है। यही बात इस श्लोक में के बाद में लिखी है। इसमें अस्मिन श्लोके, अस्मिन श्लोके अर्थात इदं कविभ्यः पूर्वेभ्यः अस्मिन् श्लोके पुनश्च अस्य यल्लक्षणं वर्तते एतस्मिन् श्लोके चत्वारः पादाः भवन्ति। अनुष्टुप् छन्दसि प्रत्येकपादस्य षष्ठाक्षरं गुरु भवति, पंचमाक्षरं च लघु भवति। सप्तमाक्षरं द्वितीयपादे चतुर्थपादे ह्रस्वं भवति, प्रथम तृतीयपादे च तत्पदं तद्वर्णं दीर्घः, सः वर्णः दीर्घः भवति। आगे हम मूल पाठ को देखेंगे। नाद्यन्ते अर्थात नाद्याः, नान्द्याः अन्ते नाद्यन्ते, नांदी के अंत में, नांदी के अंत में इसका तात्पर्य है मंगलाचरणस्यान्ते।
नांदी कौन होता है? स्तुति ही यस्मात् प्रयुज्यते। देव द्विज नृपादीनां स्तुति ही यस्मात् प्रयुज्यते। देव, द्विज, नृप इत्यादि जो भी श्रेष्ठ लोग हैं, उनकी जो स्तुति करता है वह नांदी कहा जाता है। इनकी स्तुति के लिए प्रयुक्त जो वाक्य होता है, मंगल होता है या श्लोक होता है, किसी भी रूप में गद्य पद्यात्मक हो सकता है, वह वह नांदी कहा जाता है। तो नांदी के बाद अर्थात मंगलाचरण के बाद सूत्रधार का प्रवेश होता है। सूत्रधार आकर के कहता है, अलम अति विस्तरेण अद्य खलु भगवतः कालप्रियानाथस्य यात्रायाम आर्यमिश्रान विज्ञापयामि। एवं अत्र भवन्तो विदां कुर्वन्तु। अस्ति खलु तत्र भवान् काश्यपः श्रीकंठपदलाञ्छनः पदवाक्य प्रमाणज्ञो भवभूतिर्नाम जातुकर्णी पुत्रः। अलम अतिविस्तरेण, अलम अर्थात पर्याप्तम, अतिविस्तरेण अधिक विस्तरेण पर्याप्तम। अत्यधिक कहने का कोई तात्पर्य नहीं है, जितना आपने कह दिया उतना ही पर्याप्त है। अद्य, अद्य अर्थात अस्मिन् दिने, खलु भगवतः कालप्रियानाथस्य, खलु निश्चयेन, खलु शब्द का अर्थ है निश्चय ही, भगवान भगवतः, कौन भगवान? कहा कालप्रियानाथस्य, कालस्य प्रिया कालप्रिया, कालप्रियायाः नाथः कालप्रियानाथः, अर्थात भगवती पराम्बा के प्रिय कौन हैं? भगवान शिव। दुर्गा वल्लभस्य अर्थात शिव, शिवस्य, शिव की यात्रायाम महोत्सवे, उनकी यात्रा के महोत्सव में आर्य मिश्रान विज्ञापयामि। आर्य मिश्र कौन है? कहा श्रेष्ठ जनान, आर्यः श्रेष्ठः, आर्य श्रेष्ठ को कहते हैं। तो ऐसे श्रेष्ठ लोगों को मैं, आदरणीय बंधुओं को मैं विज्ञापयामि, बताना चाहता हूँ। सविनयम निवेदयामि, विनयपूर्वक कहना चाहता हूँ। क्या? विदांग कुर्वन्तु, विदांग कुर्वन्तु अर्थात जानन्तु भवन्तः। किम जानन्तु? कहा एवं अत्र भवन्तो विदांग कुर्वन्तु, अत्र उपस्थिताः ये पूज्याः सन्ति, जो यहाँ विद्यमान पूज्य लोग हैं, ऐसे लोगों को यह जानना चाहिए। क्या जानना चाहिए? कहा अस्ति खलु तत्र भवान काश्यपः, विद्यमान हैं। कौन विद्यमान हैं? काश्यपः। तत्र भवान यह श्रेष्ठ के लिए प्रयोग हो रहा है, अर्थात तत्र भवान श्रेष्ठाः श्रीमन्तः काश्यपः, श्रीमान काश्यप विद्यमान है। काश्यप अर्थात कश्यप गोत्रोत्पन्नः काश्यपः, कश्यप गोत्र में उत्पन्न। उनका नाम क्या है? कहा श्रीकंठ पद लांछनः। श्रीकंठ इस पद से विभूषित हैं, श्रीकंठ उनका नाम है। उसमें एक विशेषण और देते हैं, पदवाक्य प्रमाणज्ञ कीदृशः श्रीकंठ पदलांछनः? कहा पदवाक्य प्रमाणज्ञः। पदम व्याकरणम, व्याकरण शास्त्रम। पद कहते हैं व्याकरण शास्त्र को, पदशास्त्र अर्थात व्याकरण शास्त्र। वाक्यम वाक्यशास्त्रम अर्थात मीमांसा। पुनः प्रमाणज्ञः न्यायशास्त्रज्ञः, तर्हि व्याकरण मीमांसा न्याय एतेषां शास्त्राणां यः विज्ञः अस्ति, यः आचार्यः अस्ति, प्रमाणभूतः आचार्यः श्रीकंठ पदलांछनः, ऐसा व्यक्ति श्रीकंठ नामक, तो श्रीकंठ उनकी उपाधि है, श्रीकंठ पद से वह विभूषित हैं, उनको जाना जाता है। भवभूतिर्नाम, उनका नाम क्या है? कहा भवभूति नाम ध्येयः, उनका नाम भवभूति है। और जातुकर्णी पुत्रः, वह जतुकर्णी गोत्र जाया याः स्त्रियः सुतः, जतुकर्णी गोत्र में उत्पन्न कोई महिला है, उन श्रेष्ठ महिला का वह पुत्र है जिसका नाम है भवभूति। अस्ति भवति खलु निश्चयेन एते आचार्याः विद्यन्ते। अभी जो अंश हमने पढ़ा है, इस अंश में कुछ व्याकरण के पद देखेंगे, जैसे विदांग कुर्वन्तु। विदांग कुर्वन्तु अर्थात जानना चाहिए। इसके लिए विदांग कुर्वन्तु में विद धातु का प्रयोग है। विद ज्ञाने धातु है, ज्ञान अर्थ को व्यक्त करती है। धातु के अर्थ को जानने के लिए आपको आचार्य पाणिनि का कोश देखना चाहिए या अष्टाध्यायी ग्रंथ देखना चाहिए। ग्रंथ तो बहुत सारे हैं, लेकिन उनका धातु पाठ अगर हम देखेंगे तो किस धातु का क्या अर्थ है यह समझ पाएंगे। तो ज्ञानार्थक विद धातु से जब लोट लकार का प्रयोग होता है और कृ धातु का अनुप्रयोग होता है, यह एक व्याकरण की प्रक्रिया है, संपूर्ण प्रक्रिया हम आपको नहीं बताएंगे, लेकिन कृ धातु का अनुप्रयोग अर्थात उस धातु के पहले धातु के पूर्व में क्री धातु का प्रयोग होगा और विद धातु पूर्व में उसके प्रयुक्त की जाएगी, तो अनुप्रयोग होगा तो विदांग कुर्वन्तु इस प्रकार का रूप बनेगा, जो प्रथम पुरुष बहुवचन में होगा। आप क्री धातु का प्रयोग करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति इस रूप में जानते हैं। करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति इसी को जब लोट लकार में प्रयोग करेंगे तो कुर्वन्ति का कुर्वन्तु रूप हो जाता है, और कुर्वन्तु के पूर्व में जब विद धातु का अनुप्रयोग करेंगे तो विदाम कुर्वन्तु यह होगा, जिसका अर्थ जानन्तु यह प्रयोग होता है, जानन्तु यह अर्थ होगा। श्रीकंठ पद लांछनः अर्थात श्रीकंठ इति पदम लांछनम यस्य स इति श्रीकंठ पद लांछनः अर्थात श्रीकंठ पद नामकः। ऐसे ही पदवाक्य प्रमाणज्ञः, प्रमाणज्ञः ज्ञः कः भवति, जाना जानातीति ज्ञः। पुनश्च पदम वाक्यं प्रमाणं च पदवाक्य प्रमाणानि, पदवाक्य प्रमाणानि जानाति यः स पदवाक्य प्रमाणज्ञः अर्थात पदवाक्य प्रमाणानां ज्ञाता। बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तेषां ज्ञः पदवाक्य प्रमाणज्ञः। पुनः कालप्रियानाथस्य, कालस्य प्रिया कालप्रिया इति षष्ठी तत्पुरुषः अर्थात दुर्गा, कालप्रिया दुर्गा भवति। कालप्रियानाथस्य, कालस्य प्रिया कालप्रिया, महाकालस्य प्रिया एवं वक्तुं शक्यते। पुनः कालप्रियायाः दुर्गायाः नाथः कालप्रियानाथ, यथा रमानाथः भवति तथैव तस्याः दुर्गायाः नाथः कालप्रियानाथः इति षष्ठी तत्पुरुष समासः तस्य कालप्रियानाथस्य। आर्यमिश्रान् आर्याः च अमीमिश्राः आर्यमिश्राः इति कर्मधारय समासः। तान् आर्यमिश्रान् द्वितीयान्तं पदम्। जातूकर्णी पुत्रः, जतूकर्णस्य गोत्रस्यापत्यं स्त्री जातुकर्णी, यः तस्याः पुत्रः जातुकर्णी पुत्रः, षष्ठी समास हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद हम दृश्य पटल पर देखेंगे, यम ब्रह्माणमियं देवी वाग्वश्येवानुवर्तते उत्तरं Ramcharitm तत्प्रणीतं प्रयोक्ष्यते। अन्वयः, यम ब्रह्माणं यम देवी वाग्वश्या इव अनुवर्तते तत्प्रणीतम उत्तरं Ramcharitm प्रयोक्ष्यते। इस श्लोक के पदार्थ को हम देखेंगे। यम, यम ब्रह्माणम, यम भवभूतिम ब्रह्माणम अर्थात जिन भवभूति को यजनादि कर्म, भवभूति ब्रह्माणम, भवभूति को ब्रह्म या ब्राह्मण कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं? कहा इनमें ब्राह्मणत्व गुण है, यजनादि षटकर्म निरत हैं यह। यजनादि षटकर्म कौन है? यजन, याजन, दान ग्रहण, दान देना और स्वाध्याय पुनः विद्यादान। इन छह कर्मों में निरत जो भवभूति हैं, इनको इयम अर्थात एषा इयम देवी भगवती सरस्वती वश्या इव वर्तते, अर्थात यह सरस्वती देवी इनके वश में है। ऐसा लगता है कि इनकी अनुगामिनी है, इनके अधीन है। पुनः तत्प्रणीतम उत्तरम Ramcharitm प्रयोक्ष्यते, अर्थात हम उनके द्वारा प्रणीत जो रामचरित है उसमें भी विशेषण है। इस ग्रंथ का नाम ही है उत्तर रामचरित, अर्थात राम का जितना चरित रामायण में वर्णित है उसके बाद का उत्तरवर्ती चरित यहाँ पे प्रणीत है। तो तत्प्रणीतम भवभूतिकृतम यत् उत्तरम Ramcharitm वर्तते तत् उत्तरम Ramcharitm अत्र नाटक माध्यमेन प्रयोक्ष्यते। यहाँ पर नाटक के रूप में हम प्रस्तुत करने वाले हैं। कुछ पद व्याकरण के विमर्श में हम देखेंगे। यथावश्या, वश धातु से जब यत प्रत्यय करते हैं तो स्त्रीत्व की विवक्षा में जो रूप बनेगा टाप प्रत्यय करने के बाद वह वश्या होगा। यदि यत प्रत्यय के साथ में ही पुल्लिंग में रूप होगा तो वश्यः और नपुंसकलिंग में रूप होगा तो वश्यम, ऐसे प्रयोग होते हैं। वश्या का अर्थ होगा वशंगता, अर्थात वश में हो जाना। सरस्वती की इतनी उपासना उन्होंने की कि सरस्वती आचार्य भवभूति की वशीभूत हो गई हैं, उनकी अनुगामिनी हो गई हैं। द्वितीय पद है प्रणीतम, प्र उपसर्ग पूर्वक णी धातु है, णी प्रापणे, तो नी धातु से अक्ता प्रत्यय करने पर नपुंसक लिंग में जो रूप बनेगा प्रणीतम। तो नपुंसक लिंग प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है प्रणीतम। यह भी तीनों लिंगों में होगा। हमें यह जानना चाहिए कि अक्ता प्रत्यांत जो भी शब्द होते हैं वह विशेषण के रूप में प्रयोग होते हैं, तो तीनों लिंगों में उनका प्रयोग हो जाता है। विशेष्य के अनुसार वो लिंग बदल देते हैं। प्रयोक्ष्यते यह क्रियापद है। प्र उपसर्ग पूर्वक युज धातु से लृट लकार भविष्यार्थक लृट लकार के प्रथम पुरुष एक वचन में प्रयोक्ष्यते यह आत्मनेपदी रूप होता है। रामचरितम, रामस्य चरितम, रामचरितम, यह षष्ठी तत्पुरुष समास है यहाँ पर। और तत्प्रणीतम, तत्प्रणीतम अर्थात तेन प्रणीतम तत्प्रणीतम, तेन भवभूतिना, तेन भवभूति के द्वारा जो प्रणीत है वह यहाँ तृतीय तत्पुरुष समास होगा। तो इस तरह से हमने व्याकरण के पदों को देखा। संधि तो वैसे कई इस श्लोक में आई हुई हैं, लेकिन एक संधि हम देखेंगे, वागवश्य वानुवर्तते, वागवश्या इव अनुवर्तते। तो अब वाकवश्या यहाँ पे जस्त्व संधि होगी, झलाम जसो अंत्य सूत्र के द्वारा, तो का को गा होता है। जहाँ पर भी प्रथम वर्ग के प्रथम वर्ण को तृतीय वर्ण हो, वहाँ यह समझना चाहिए कि यहाँ जस्त्व संधि हुई है। और वश्या इव यकारोत्तरवर्ती आकार के बाद और ई वर्ण इन दोनों के मध्य में जो संधि हो रही है वह गुण संधि है। तो वागवश्येव ये दो संधि हो गई। तीसरी संधि इव वकारोत्तरवर्ती आकार और अनुवर्तते घटक जो आकार है, इन दोनों के मध्य संधि होगी, वह दीर्घ संधि होगी। तो वागवश्या के मध्य में जस्तु संधि, वश्या इव के मध्य में गुण संधि और इव अनुवर्तते के मध्य में दीर्घ संधि। तो तीन संधियों से युक्त यह पद है वागवश्येवानुवर्तते। अलंकार देखें तो यहाँ पर उत्प्रेक्षालंकार है। भवेत् संभावनोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य परात्मना, और अनुष्टुप छंद का इसमें प्रयोग किया गया है। यह अनुष्टुप छंद था। तो आज हम इतना ही पढ़ते हैं आज के इस कालांश में। शेष पाठ हम अगले कालांश में पढ़ेंगे। धन्यवाद।